मैं आज शुरुआत करने जा रही हूँ एक नए manhua की, और इस manhua को अभी तक किसी ने हिंदी में एक्सप्लेन नहीं किया है। आप सभी ने मुझे सर सजेशन भेजे थे, उसके लिए बहुत बहुत thank you. मैं अगली बार उन्हीं में से किसी को करूँगी। और एक चीज़, आप प्लीज़ मुझे बताएं कि आप अगर इंडिया से हैं तो कौन से स्टेट से हैं, और अगर पड़ोसी देश से हैं तो भी ज़रूर बताएं, क्योंकि मेरी काफ़ी fan following I mean subscriber Pakistan, Bangladesh और नेपाल से भी है, इसलिए ज़रूर ज़रूर comment करके बताएं। तो चलिए बिना समय गंवाए manhua की एक्सप्लेनेशन पे बढ़ते हैं। कैरेक्टर इंट्रोडक्शन कुछ यूँ है कि इस आदमी का नाम है ही यांग, ये 28 साल का है और हान चेंग यी फैमिली का यंग मास्टर है। और ये है हमारा प्यारा सा जू चेंग जो 27 साल का है और यांग को बहुत पसंद करता है, पर वो ये भी जानता है कि उसे यांग एक सब्सटीट्यूट के तौर पर देखता है। कहानी की शुरुआत में देखते हैं जूचेंग खाना बना रहा है। उसे एक अपने दोस्त की बात याद आती है कि उसने कहा था असली माल नकली माल। जूचेंग सोचता है उस बात का क्या मतलब है। तो आइए देखते हैं कि बात आखिर हुई क्या थी। दोपहर का सीन है और जूचेंग यांग के लिए विदेश से एक गिफ्ट ऑर्डर करता है। तभी वहाँ यांग का दोस्त चिया आता है और कहता है, हे, क्या तुम यांग के लिए बर्थडे गिफ्ट ले रहे हो? पर मुझे तुम्हें एडवाइस देने दो, अगर तुम कुछ चीज़ खरीदो तो उसकी फर्स्ट कॉपी ही लिया करो। जूचेंग कहते हैं, फर्स्ट कॉपी मतलब क्या स्टोर वाले गलत माल रखते हैं? चिया कहते हैं, कुछ नकली लोगों को लगता है कि वही असली है, पर उन्हें अपनी जगह याद रखनी चाहिए, क्योंकि एक दिन जब असली चीज़ वापस आ जाएगी तो नकली माल को कौन यूज़ करना चाहेगा। मेरा मतलब है कि सामान को परख कर ही लेना चाहिए। और तुम्हें पता है, मैं यांग के बर्थडे पर उसे बहुत बढ़िया सरप्राइज देने वाला हूँ, और पता है ये बिल्कुल असली है, कोई सेकंड कॉपी नहीं है। चिया उसे वही दुविधा में छोड़कर चला जाता है। जूचेंग मन ही मन सोचता है कि क्या वह मुझे मेरी जगह दिखा रहा था। प्रेजेंट सीन में हम देखते हैं यांग घर आता है और कहता है, क्या वोनतोंग रेडी है? जूचेंग कहते हैं, हाँ ऑलमोस्ट। जूचेंग सोचता है मुझे इन बातों को ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए, वैसे भी यांग के दोस्त मुझे पसंद नहीं करते। जूचेंग यांग से कहते हैं, क्या मैं तुम्हारे लिए इनविटेशन कार्ड लिखूं? मैं तुम्हारी ही बर्थडे पार्टी के बारे में सोच रहा था। यांग कहते हैं, ये काम तो कोई और भी कर देगा, तुम परेशान क्यों हो रहे हो? जूचिंग कहते हैं, पर ये तुम्हारा बर्थडे है, इसलिए मैं इसे खुद अपने हाथों से लिखना चाहता हूँ।
यांग कहते हैं, श्योर, अगर तुम चाहो तो उन्हें लिख सकते हो। जूचिंग कहते हैं, ध्यान से खाना, ये गर्म है। जूचिंग सोचता है, इसी बहाने मुझे अपनी राइटिंग दिखाने का भी मौका मिल जाएगा। यांग कहते हैं, मेरी मदद करो इसे फूंक मारने में। जूचिंग कहते हैं, ओके। वह उसे फूंक मार रहा होता है, पर यांग का ध्यान उसे के मखमली होठों पर होता है। यांग कहते हैं, मैं अब खाना नहीं खाना चाहता। जूचिंग कहते हैं, क्यों नहीं? मुझे लगता है कि तुम वोनतोंग से पक गए हो। तुम मुझे बताओ कि तुम क्या खाना पसंद करोगे, मैं तुम्हारे लिए अभी बना देता हूँ। यांग उसे अग्रेसिवली पिन करता है और होवर्ड होकर कहता है, मैं तुम्हें खाना चाहता हूँ। जूचिंग कहते हैं, अरे यहाँ नहीं। यांग कहते हैं, तो फिर चलो बेडरूम में चलते हैं। यांग उसे गोद में उठाकर वहां से ले जाता है। जूचिंग शर्माते हुए कहते हैं, अभी कुछ देर पहले तो तुम ठीक थे, अभी क्या ऐसी हरकतें कर रहे हो मिस्टर, और मेरी तरफ ऐसे निगाहों से मत देखो। यांग अपनी टाई उतार देता है और उसे जूचिंग की आंखों पर बांध देता है। जूचिंग कहते, क्या मुझे इस बार भी ब्लाइंड फोल्ड करना होगा? मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ। यांग कहते, स्थिर रहो, तुम्हें पता है ना मुझे ये सब कितना पसंद है और तुम्हें से बहुत अच्छी स्मेल आ रही है। जूचिंग सोचता है, आज आयंग को हुआ क्या है, वह रोज़ाना से ज़्यादा अग्रेसिव लग रहा है। जूचिंग अपने मन में सोचता है, मुझे ये मेथड पसंद नहीं है, मैं उसके चेहरा भी नहीं देख पाता, पर मैं खुश हूँ अगर उसे ये सब पसंद है। इसके बाद वे दोनों साथ में इंटीमेट होते हैं। जूचिंग उसके बाल सहलाते हुए कहते हैं, तुम कितनी क्यूट हो। कुछ देर में यांग की नींद खुलती है, पर जूचिंग वहाँ नहीं होता। यांग बाहर आता है। जू कहता है, अरे तुम जग गए, मैं थोड़ा सा लेट उठा था, इसलिए मैंने वोनतोंग की जगह डम्पलिंग्स बनाए हैं। बैठो और खाना खाओ, मैं तुम्हारे कपड़े तैयार कर देता हूँ। यांग कहते हैं, तुम भी मेरे साथ बैठकर खाओ। जूचिंग मन में सोच रहा होता है, मैं जब से आयांग से मिला हूँ मैंने उसे कभी हंसते हुए नहीं देखा। वह उससे पूछता है कि क्या तुम आज रात डिनर करने आओगी? यांग कहते, हाँ शायद। जूचिंग कहते, ओके फिर मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। जूचिंग सोचता है, अगर मैं उसे थोड़ा वक्त दूँ तो वह शायद पिघल जाएगा। दोपहर के दो बज रहे हैं। जूचिंग भागते हुए अपने पियानो क्लास में पहुंचता है, क्योंकि वह पियानो का टीचर है।
रिसेप्शनिस्ट कहती है, टीचर जू, आज आप लेट हैं, वरना हमेशा तो आप ही सबसे जल्दी आते हैं। जूचिंग कहते हैं, सॉरी, मैं आज ज़्यादा सो गया था। जूचिंग को ग्रेजुएशन के बाद ही पियानो टीचर के तौर पर नौकरी मिल गई थी। रिसेप्शनिस्ट उसकी हिक्कीज की ओर इशारा करते हुए कहती, क्या कल रात बहुत ही इंटेंस थी? आपके लाल मार्क्स दिखाई दे रहे हैं। जूचिंग कहते, ओ सॉरी, मैंने जल्दबाजी में ध्यान ही नहीं दिया। लड़की कहती है, कोई बात नहीं, मैं इस पर कंसीलर लगा देती हूँ। जोचिंग कहते हैं, सॉरी मैंने तुम्हें परेशान किया। लड़की कहती है, टीचर, क्या तुम्हारा आज रात कोई प्लान है? मैं और सारा स्टाफ मेंबर्स हम डिनर पे जा रहे हैं, क्या तुम भी चलोगी? जोचिंग कहता है, मैं नहीं आ सकता, मुझे आज रात डिनर भी तो बनाना है घर जाकर। लड़की कहती, ओ हाँ, मैं तो भूल ही गई थी कि तुम्हारा एक बॉयफ्रेंड भी है, तुम तो घर पर ही खाना खाओगे ना। पता नहीं वो कौन लकी लड़का है जिसे जो मिला है। ही भगवान, मैं भी कितना ज़्यादा बोलती हूँ ना। जोचिंग कहते हैं, ओके तो फिर मैं अपनी क्लास लेने जा रहा हूँ। लड़की कहती है, तुम अभी किस बात के लिए thank you कर रहे हो? तुम मुझे अपनी शादी पर ज़रूर बुलाना। उस बॉयफ्रेंड वाली बात पर जूचिंग शर्माने लगता है। वह सोचता है, बॉयफ्रेंड, हाँ वैसे भी हम दोनों इतने सारे काम एक साथ करते हैं तो लोगों को तो यही लगता है कि हम लवर्स हैं। चार बजे तक जूचिंग क्लास लेता है और फिर घर आ जाता है। वह सात बजे के लगभग खाना बना रहा है। यांग का घर पौने सात बजे। जूचिंग यांग को मैसेज करता है कि खाना तैयार है, तुम कब तक आने वाले हो? रात के पौने आठ बज चुके हैं और जोचिंग अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं, पर यांग का अभी तक कोई मैसेज नहीं आया। वह साढ़े नौ बजे तक इंतज़ार करता है, फिर सोने चला जाता है। रात बारह बजे यांग घर आता है और कहता है, जो मैं घर आ गया हूँ। यांग उसके बालों को सहलाता है। वह देखता है कि जूचेंग की आंख के नीचे एक तिल है। जूचेंग की नींद खुल जाती है और वह कहता है, अरे तुम वापस आ गए, क्या तुमने खाना खाया? मैं तुम्हारे लिए खाना गर्म कर देता हूँ। यांग कहता है, मैं ऑफिस से खाना खाकर आया हूँ और तुम्हारे लिए ये गिफ्ट लेकर आया हूँ। अगले एपिसोड में आप उन दोनों के बीच की इंटेंस केमिस्ट्री को देखने वाले हैं, तो देखते रहिए और बने रहिए Nik Explained पर। और हाँ, video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर करें और शेयर करें um, और सब्सक्राइब करें।